ओम नमः शिवाय दोस्तों, भगवान भोलेनाथ आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में मई के महीने में मासिक शिवरात्रि व्रत जो है वो कब रखा जाएगा, किस दिन रखा जाएगा, पूजा विधि महत्व जो है वो क्या रहने वाला है, आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो देने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। शिवरात्रि यानी शिव और शक्ति के संगम का एक पर्व होता है और पंचांग के अनुसार हर महीने कृष्ण पक्ष के चौदहवें दिन यानी चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है। यह पर्व न केवल उपासक को अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करने में मदद करता है, बल्कि उसे क्रोध, ईर्ष्या, अभिमान और लालच जैसी भावनाओं को रोकने में भी मदद करता है। मासिक शिवरात्रि हर महीने मनाई जाती है। वहीं हर साल फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को महाशिवरात्रि मनाई जाती है। बात करूं साल 2024 में मई के महीने में मासिक शिवरात्रि जो है वो कब पड़ रही है, तो चैत मासिक शिवरात्रि व्रत 6 मई को दिन सोमवार को पूरी विधिवत तरीके से रखा जाएगा। बात करूं मासिक शिवरात्रि के महत्व के बारे में, तो हर महीने आने वाली कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मासिक शिवरात्रि का व्रत रखा जाता है। मासिक शिवरात्रि का व्रत भगवान शिव को समर्पित है। जो जो भक्त मासिक शिवरात्रि करने की इच्छा रखते हैं उन्हें मासिक शिवरात्रि का प्रारंभ महाशिवरात्रि के दिन से करना चाहिए। इस व्रत को महिला और पुरुष दोनों कर सकते हैं। श्रद्धालुओं को शिवरात्रि की रात को जाकर शिव जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। साल 2024 में अभी मार्च के महीने में जो शिवरात्रि आएगी 8 मार्च को, अगर आप लोग मासिक शिवरात्रि व्रत करना चाहते हैं तो जो महाशिवरात्रि व्रत है उसी दिन से आप मासिक शिव मासिक शिवरात्रि व्रत जो है वो उठा सकते हैं और आने वाली 6 मई को दिन सोमवार को मासिक शिवरात्रि व्रत जो है वो कर सकते हैं। परंपरा यही है कि अगर मासिक शिवरात्रि जो हर महीने किए जाते हैं वो महाशिवरात्रि से ही उठाए जाते हैं, तभी हम जो मासिक शिवरात्रि व्रत है वो कर सकते हैं और तभी उसका पूर्ण फल जो है वो मिलता है। अगर व्रत के पूजा विधि के बारे में बात करें तो मासिक शिवरात्रि वाले दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करना चाहिए। भगवान शिव, माता पार्वती, गणेश जी, कार्तिकेय और नंदी की पूजा अर्चना करना चाहिए। आप किसी भी मंदिर में जाके पूजा करें तो ये आपके लिए ज़्यादा उत्तम रहने वाला है। सबसे पहले आप शिवलिंग का रुद्राभिषेक करें। जल, शुद्ध घी, दूध, शक्कर, शहद और दही से अब आप शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा और श्रीफल चढ़ाएं। ध्यान रखें, बेलपत्र अच्छी तरह से साफ किए होने चाहिए। आप भगवान शिव को आप धूप, दीप, फल, फूल अर्पित करें। भगवान शिव की पूजा करते समय शिव पुराण, शिव स्तुति, शिव अष्टक या शिव चालीसा या शिव श्लोक का पाठ जो है वो अवश्य रूप से करें। संध्या के समय फलाहार कर सकते हैं और इस दिन उपासक को अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। अगले दिन भगवान शिव की पूजा करें, दान करें अपने सामर्थ्य के अनुसार। माना जाता है कि मासिक शिवरात्रि व्रत बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। मासिक शिवरात्रि का व्रत उपवास रखने से भगवान शिव की सच्चे मन से आराधना करने से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इस दिन व्रत करने से हर मुश्किल कार्य आसान हो जाता है और जातक की समस्त समस्याएं जो है वो समाप्त हो जाती हैं। कहा जाता है कि जो कन्याएं अपने मनवांछित वर की प्राप्ति करना चाहती हैं, इस व्रत को करने से उनकी इच्छा अनुसार वर मिलता है और उनके विवाह में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं। शिव पुराण के अनुसार जो मन, जो भक्त सच्चे मन से व्रत करता है उसकी समस्त इच्छाएं जो हैं वो पूर्ण हो जाती हैं। मासिक शिवरात्रि के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से हर तरह के कर्जों से मुक्ति मिल जाती है। तो साल 2024 में 6 मई को दिन सोमवार को मासिक शिवरात्रि व्रत किया जाएगा। आप लोग भी इस व्रत को कीजिए और अपनी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।